हलो दोस्तों आपका स्वागत है अजहरी एलेक्टिशन यीट्यूब चैनल पर आज हम एक मफजित के अंदर बायरिंग करेंगे जिसमें स्टेप बाई स्टेप आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाया जाएगा जिसमें कैसे हम डिब्बी को खोलते हैं कल्शीड बॉक होता है उसको कैसे हम साफ करते हैं और मफजित में कहां पर कैसे पॉइंट दी जाते हैं और कैसे कैसे पॉइंट दी जाते हैं बारा मॉडलर बोर्ड और एट मॉडलर बोर्ड जहां पर जैसे जैसे बोर्ड लगई होंगे आपको बिल्कुल बहुत आसानी तरीके से समझाय जाएगा आप वीडियो को बिलकुल भी स्किप ना करें आपको एक पॉइंट की बात बताई जाएगी और इन्वेटर की बायरिंग कैसे करते हैं उसका कनेक्शन कैसे करते हैं सब कुछ आपको हम समझाएंगे यह देख सकते हैं यह हमारी मफजिद मफजिद के अंदर हम जोपी बगरा सब बिलकुल कम्प्रीट हो गई है पेंट होकर सब काम तयार हो गया है और यह मफजिद का मिंबर है देख सकते हैं माशालला कितना खूबसूरत मिंबर बना हुआ है यह गुम्मद खजरा और कावशरीफ बना हुआ है और यहां पर टैल लगकर कम्प्लीट ह हो गई है और सारा काम कम्प्लीट है अब यहां पर सरफ वाइरिंग ही करना है हम को लैट की तार डालना है तार डालते हैं कैसे वह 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 आपको समझाय जाए गा यह देख सकते हैं बुचार तरफ कटिंग होकर डिब और बोड बगए अगरा लगे हैं और यह देख सकते हैं यह दिब भी लगे हुई है यहां पर होल्डर कशेंगे और यह हमारा 12 मॉडलर बोर्ट लगा हुआ यहां पर LED की पॉइंट दिये जाएंगे यह सीलिंग फैन लगेंगे यहां पर और बोक्स भी लगे हुए है यह इसमें पॉर्शन वाइप बटा हुआ तीन पार्ट हैं इसके बटे हुए देख सेथे बीम का इसाब से एक सैट से दूसरी सैट और यह यहां पर हम कर रहे हैं इसके अंदर मटी भरी हुई है गाओं में मटी और रेता भरा जाता है पेपर बहुत कम क्योंकि यहां पर मटी भर देते हैं और रेता भर देते हैं जिससे हमारी कंशीर्ड बॉक्स में बजन बढ़ जाता है जिससे वो इदर उदर भी नहिलती है आसानी से फिर बाद में मटी भरने में थोड़ी परिशा तो निकल जाता है इस अब कंप्लीट कर दी हमने खोल के कल्शिट बॉक्स हो बाइरा अब हम करेंगे वैरिंग यह हमारा है विल्स का बाइर है डाई एम एम यह लाल कलर में हमारा और यह देख सकते हैं यह हमारा एक एम है बिलू कलर का नीले कलर का इसको हम बनाएंगे करते हैं बाइरिंग शुरू कि दे सकते हैं यह आपर हमने बाइर सारे तार को डाल दिया हमने बोलने में थोड़ी बहुत मिश्टैक हो सकती है फिलाल आप को एक-एक पॉइंट समझायने की कोशिश करूंगा मैं यह हमारे मफजित के इमाम साहब हैं हाब जी यह बोलेते ह हम भी आपकी मदद करवाएं माशाला बहुत बढ़िया हमारे हजरत हैं और यह देख सकते हैं तार इदर से पढ़कर इदर को जिसी डिबी से निकल चुके बहार इदर खेच रहे हैं पाइप सारे हमारे खले यह निकले कोई भी पाइप हमारे बिलॉक नहीं निकला इसमें हमें कोई परिशानी बाइल डालने में नहीं हुई है और देख सकते हैं सीलिंग फैन और यह लैंसे हमारे सीलिंग फैन कंशीट बॉक्स से बराबर में यहां इधर से हम देखो इधर बार डाल रहे हैं कंशीट बॉक्स में होकर हमारे तार निकल निकल नहीं देख सकते हैं कि इदर से हम बढ़ाते हैं और इधर से से हमारी थार कि यह खीनीच रहे हैं मैं कि इस में जब हमारा जाता है तब उसमें हम कंक्रीट बगरा जटक जाता है लेवर फेल रखे देने से तो हम उसे के लिए ж गो साला भर जाता है तो उसमें सरीया की रॉड डाल कर हतोड़ी से ठोग लेते हैं हमारा पैप भी खुल जाता है आसानी से कभी भी ऐसी परिशानी पड़ेगी तो इसकी वीडियो भी हम आपको अपलोड कर गएंगे और आप तक पहुंचाएंगे यह तार हमने बान दिया और इस तार को हमने इस आगे की तरफ खेच लिया है यह सारे बायर खेचने के बाद और पंखे के कनक्शन कलंशीट बॉक्स अब हम साथ साथ लगाते हुए चलेगे देखिए आसानी से सारे बाहर हमारे इदर सीलिंग फैन की तरफ निकल ले हैं कन्शिट बॉक्स में से दोस्तों वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि मैं गाओं से ही बिलोंग करता हूँ गाओं में ही रहता हूँ और गाओं के ही कारिये जो भी बिजली फिटिंग होती है करता हूँ और गाउं में लैट फिटिंग करने में बहुत परिशानी पड़ती है क्योंकि गाउं में कभी तो लिंटर में पाइप राज मिस्त्री डाल देते हैं इस तरीके से पाइप का बैंड कहीं उतार दिया किसी कमरे में उतार दिया किसी कमरे का तो किसी कमरे में उसमें बहुत परिशानी पड़ती है और आप सभी लोग भी मुझे अमीन है जादा तर गौण से ही ब्लोग करते होंगे और आप भी बहुत सारे ऐसे इलेक्टिशियन होंगे जो कि गौण में आपको पता ही होगा कैसे परिशानी पड़ती है करते हैं किसी का बैंट कहीं उत्रा हुआ होता है किसी का कहीं पहले और ज्यादतर पाइप मिस्त्री जो मकान बनाता है वो खुद ही मिस्त्री डाल देता है फिर उन्हें अपनी तरीक कि नहीं कोगा ना प्राम दे कारस्फ को एक जिगा निकाल देते जो इसमें करने में परेशानी हैं बहुत हैं है और उसमें खर्च भी बहुत ज्यादा आ्याता है venantना तुस्यास वाख द्ता है वहारा और मिस्तरी का तो काम भी बचाएगा क्योंकि मकान मालिक का सबसे जादा फायदा होगा माल कम लगेगा खर्च कम आएगा और जीशा से फिर इलेक्टेशन भी पैसे कम थोड़े कम लेगा यह हमारे पाइप बूप स्वारी सीलिंग फैन में सारे हमारे तार आचुके हैं अब हुष्का छटनिदेज़ इस इस पही असनी कि आटेक्ट में तार ढाल गए है इसको तार इस टील वालवाले तायर को बांध लिए और हमने रिखेश लिए इसको बाहार कि इसी करहें से तरीके से सारे सीईड भॉख मंप्य को हम अने डाल देते हैं और जिसका पॉइंट भ प्वाइन का पॉइंट है बहां पर एक बायर हम अलग से डाल देते हैं बहां पर पॉइंट बायर के लिए और फिर न्यूटल में एक हाप तुकड़ा लगा कर बांद देते हैं यह देखि हमारे तीनों बायर इदर आचके हैं अब इसका नगान के लीए het अब इसका एक सिरा लेकर इसके लीए उसागे के लिए हम टार को डालते हैं यह कि यह देखिए इधर से हम तार को बढ़ा देते हैं अगे के लिए हमारे ये साम यहां पर चज्जे की लेन है हमारी इसलिए दूसरी को लगाया गया यहां पर अब देख सकते हैं इस लेन में हमारे लांकर कंपलीट हो गया है पौइंट वायर basin लाकर लाकर फैंट वाक्स में पौइंटों पौइंट के छोड़ दिये जो और सुच अप आखान सवरी देख सकते हैं कर दिये कर टैपिंग करके लगा देते हैं यह हमारी कंशीड बॉक्स लग चुकी है देख सकते हैं इसमें कनेक्शन हमने कर दिया है यह कंशीड बॉक्स को हाथ से इसमें दो पत्ती होती है पत्ती को सेट करके कंशीड बॉक्स के अंदर बैठार कर हाज से एक सार कर गए थोड़ा घुमा देते हैं जिसे हमाज कंशीट बॉक्स के अंदर कंशीट लाइट फिट होकर बैट जाए अब यह कनेक्शन करते हैं सीलिंग फैन का इसमें भी हमने वैसा ही करा है एक बायर अलक्स लेकर जो हम में बोर्ट तक ले जाते हैं मतलब सुच का जो में बोर्ट होता हमारा बहां तक बायर और दूसरा न्यूटल में कट मार कर जोड़ देते हैं सीलिंग फैन कंप्लीट हो गया और इधर भी हमारी यह कंशीट लाइट लगा रहे हैं आपर थोड़ा मटेरियल आ गया इसको हम हतोड़ी से मटेरियल को हटाकर कंशीट के अंदर लैट को फिट कर देंगे जिसे हमारी लैट आसानी से और अच्छी लगेगी यह थोड़ा मटेरियल जो हमारे के सेट से भरा हुआ है उसको हमने साफ कर दिया अब हम लगाते हैं कंशीट लैट यह देखिए इसमें दो पत्ती होती पत्ती को हाथ से दबाकर अंद कि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है बहुत क्योंकि इतना बंदोबस्त और इतना वह हमारे पास से कुमेंट बगारा नहीं है जिससे हम वीडियो को को अच्छे तरीके सा असानी से बना सके मूबाइल से हम रिकॉर्ड करते हैं आप तक पहुंचाने के लिए कि चैनल को सब्सक्राइब करें और घ्रद अब ज्यादा सपोर्ट करें और यह हमारे बाएर देख सकते आप कम्प्लीट हैं यह सफेद कलर के जो तार है यह हमारे हैं पंखे के पॉइंट और यह काला वाले देखा यह नूटल यह डाही एमें का मैं प्रला वाल यह हमारे बाएर सारे complete main board में हम डालेंगे में सुच devout में कि यह हमारे बायर पर आच गया इस डिव से यह देख सकते यह डिवैं यह डिप हमारे सीधे सुच बौर्ड के लिए पर मारे बौड लगा हुआ है यह बौड में हमारे सारे पॉंट बाहर जा रहे हैं यह सकते हैं यह वीडियो थोड़ी हमारी कैमरा थोड़ा तिरचा होने से मुभाईल का तो इसलिए थोड़े आई एक मिनट की वीडियो कोई दिक्कत नहीं होगी अब बड़े साथ में आ जाएगी यह सकते हैं सारे पॉंट हमारे बॉर्ड में से जा रहे हैं कि इधर होल्ड हम लगा चुके हैं देख सकते हैं यहां पर यह हमारी डिबी लेगवी यहां पर अब कनेक्शन होल्ड का छोड़ेंगे इसमें रेट कलर का वायर है और यह लाल सौरी ब्लैक वाला न्यूटर हमारा यह डिबी कंशिड बॉक्स है यहां पर इससे सारे बाइर होकर लिक हमारे में बोर्ड तक पहुंचके यह कंशिलेट सब कंप्लीट लगा दी हैं हमने और यह जैसे डिबी हैं हमारी दीबार में इसमें लगाएंगे हम हॉल्डर यहां पर देखी हमने यह पिला बाला जो तार हमारा यह हमारा हाप रहेगा पॉइंट का जो सुच में लगाएंगे इसमें हॉल्डर लगा देते हैं दूसरा हमने कट लगा कर डेड़ा एम एम का जो लाल बाला तार है उसमें कट मारकर हमने एक टुकड़ा लगा दिया है झो हमारा न्यूटल इस हौल्डर तो पहुँचे गा और दूसरा पीला बाइर हमारा秦 सुच तक पहुँचे गा जिससे हमारा on-off होगा इसी तरीके से हम सारी वैरिंग और प्वाइंटों में जोनकर बहते हैं होल्डर और कंडिशीट बॉक्स में भी इसी तरीके से कंडिशी लाइट भी इसी तरीके से लगाई है हमने अब इस हॉल्डर को हमने कर दिया है यह कंप्लिट इसको हम कस देते हैं इसमें हमने सारे बाइर लगाकर कंप्लिट कर दिया है यह हमारा हॉल्डर भी कफ चुका है यहां पर और दोस्तों यह टाइल के अंदर हमारे जक्षिन डिब्बी जो पहुंच जाती है उसके लिए 2 इंची का पेच लगाए जाता इंदर पहुंच जद घहरें डिब्बी लगी हो जदा अंदर हो तो वह हिसाब से हिसाब से पेच लगाना होगा एक इंची या डेड़ इंची सारे पेच मौके पर हमें मगाना होते हैं डेड़ इंची एक इंची और दो इंची ज्यादतर काम में आते हैं काम में ज्यादतर डेड़ इंची का पेच आता है लेकिन जब डिबी हमारी पलास्तर के ज़्यादा अंदर बैठी हो या टाइल लगी ही हो तो बहाँ पर हम दो इंची की डिबी लगाते हैं इसे हमारा हॉल्डर को मजबूती से कफ जाएगा और फिर कोई दिक्कत रहोगी यह हॉल्डर लगकर हमारा कम्प्लिट हो गया है देख सकते हैं यह मिम्मर के सेध जेश्ट ऊपर लगाया है हमने हॉल्डर यह आप हम आ गए मिम्मर के अंदर हम एंदर हम ले लेया नकाल कर इस दिबी मर् हम लिया हैं यह पर देख सकते यह तीनों मेनी बाईर हैं हमारे और यह पीले बाले हमारे मिम्मर गंदर से जो हमने पॉइंट लगाए थे होल्डर कसके उस के बतार हैं यह सारे और यह हम इसमें नेटल वाले में कट मार कर और यहां पर एक छोटा श्टुकड़ा जोड़ते हैं जो हमारे नेटल होल्डर तक पहुंचेगा और दूसरा वायर जो हम एक डालेंगे वह हमारा में इस होल्डर में लगेगा और दूसरा वाला जो तार डालेंगे हम उसमें हमारा हमारा पॉइंट वायर होगा सुच में लगाएंगे यह हमने कट मार कर इसमें हम को बच्चे तरीके से इसकी पीवी सी को च्छील कर और इसमें डाई में बाले बाहर में लगा कर टेपिंग कर कट को खूब असा इस हिसाब से लगाना चाहिए जो हमारे बाएर जो होते हैं água ककटे नहीं जज्जादा इसाफ से टीवी mais चेलना चाहिए कटर से और टैप को खूब अच्छा दरीके से लगाना चाहिए हमारा बाहर कहीं नंगा न रह जाए ताकि हमारे दीवार उपर अर्था आने का खतरा भी रह सकता है हमने टैप लगागर कर दिया है complete यह सारे बाहर को हमने एक अट्टा जोड़ कर अगर टैप ले आकर हम डालते हैं में बोड तक यहां पर हमारा एक बारा मॉडलर का बोड होका लगा यहां यहां ने जोड़ा है है एक हमने जोड़ा है निटलमें कक्णकिन और दूसरा वायर हमारा में बोर्ड शुच्छ बोर्ड से गया सीधा और यहには हॉल्डर और इधर भी हॉल्डर हमारा लग रहा है यह हॉल्डर लगकर हमारे इदर complete हो चुके हैं में बोर्ड हमारा में सुच बोर्ड है यह इसमें देख सकते हैं यह point के बायर है और main wire सारे complete कर चुके हैं और हमारा holder भी कसके complete हो गया है दोस्तों बायरिंग हमारी complete हो गई है अब हम यह हमारा material पड़ा हुआ है anchor penta का यह हमारी mcb इस बोर्ड में हम लगाते हैं सीवी इसमें जितने भी point होंगे हमारे इस mcb से इसमें face connection देंगे जिससे कोई find होगा तो हमारी हैं इसे supply बंद हो जाएगी mcb लगाने का तरीका देख सकते हैं इसमें पहले इसकी ऊपर की जो प्लेट होती है mcb के उसको उतार कर फिर लग पहले प्लेट लगाते हैं प्लेट के बाद फिर mcb को इसमें लॉक होती लगी इसको दुन हातों से पुछ करके दबाकर विठार देते हैं और आसानी से हमारी यह mcb लग जाएगी यह देखिए हमारी mcb लगकर complete हो चुकी है और दूसरी company की जो mcb होती है वो आसानी से उपर से ही लग जाती है उसकी कोई प्लेट वगारा नहीं उतारी जाती है यह anchor penta की mcb है इसलिए इसमें देख सकते हैं चौड़ी जादे है और उपर से आ नहीं रही थी नहीं दर से फिर इसकी प्लेट को उतार कर लोग iamcb को उपर से उसमें लोग होती हैं उस पेजकर से उत्ता कर लगा दिया है हमने अब हम करते हैं इसमें connection जिसमें सुच जितने हमारे सुच लिए हैं सारे सुचों में एक बैर कर टुकड़ा लेकर उसकी पीवी सी को छीड़ कर उसमें सारे सुचों के पेज को हम कोल गर उ सच में डाल दिया है हमारी जो चाठकनी होती है और ये इस में हम लेक तोकड़ा काट कर दो चेटकनी लेगा है इसमें भी हम ये बड़ दी आग यह हमारा जो फेस connection था کہ हमारव कंप्लिट हो गया है अब हम देख सकते हैं और यह एक जो फेस होगा उसको हम MCV के लोड़ वाली सैट से जहां पर लोड़ और लाइन होते हैं लोड़ नीची सैट से ज्यातर होती है लाइन यह हमने देख लिए से कर दिया है MCV को जब हम उठाएंगे तब इस वोड़ की सप्लाई चालू होगी इस वोड़ में जितने भी सारे हमारे पॉइंट होंगे सिलिंग फैन लेडी बल्ब और कंशेड लैट बो सारी सब्सक्राइब चालू होगी इस वोड़ के इंदर की इसी तरीके से हमने और सारे बोडों में एमसी भी लगाकर कंप्लीट कर दिया है यह सुच वोड हमारे लगकर कंप्लीट हो गए देख सकते हैं हमारा सॉक्ट का करनेक्शन सुच से दिया है और इंटीगेटर इस सॉक्ट में न्यूटल लगा दिया है इस जब हम करेंगे तब इसमें न्यूटल देंगे या हमारे वायर होगे complete, हम लगाते हैं सुच वोड को, यह हमारा जो निटल वायर है, डेड़ा मैम का, जो हमारा पॉइंटों से हमने लेकर आए थे, उसमें हमने टैप लगा दिया है, डाइमम वाले निटल वाले वे, और यह हमारा निला वाला है, इन्वेटर वायर, और यह के फेस्ट वायर हमारा हो गया यह हमारे मडेलिन लूटर और यह हमारे सफेद वाले सीलिंग फैन के और यह पीले वाले हमारे लीडी बल्ब और कलिशे लैट के पॉइंट अब हम इस की को छील कर अच्छे तरीके से इसमें जो हम सुच में लगाएंगे उसको पहले कट करके पर यह तरीके से पीशीज को टार के चील लेते हैं यह हमारा सुच बोर्ड इसमें करते हैं सबसे पहले एमसीवी में फेस वायर यह हमारा धाई एमम का में फेस है इसमें हमने एमसीवी में कर दिया कनेक्ट अब हमारी फेस जबी चाली होगा जब हम एमसीवी को है अब हम लगाते हैं पॉइंट के वायर यह हमारे पीले कलर के वायर है जितने भी यह हमारे एलेडिवल और कलिशी लाइट के पॉइंट हैं इसी बोर्ड में हम आपको इन्युवेटर का करनेंखसन भी दिखाएंगे कैसे नीवर्टर के लियां चालू करते हैं कैसे है हमने शीली फैन और लीडी बल्ब और हमारी कंशिल लाइट के सारे यह सुचों में एक-एक सुच के अंदर लगा कर कम प्लेट कर देते हैं करेक्शन इसका यह माजो नीला वाला व्यू वायर है और एक पॉइंट यह रह गया हमारा सफेल सीलिंग फैन का है इसको भी हमने लगा दिया है इस वोड में तीन सीलिंग फैन है हमारे क्योंकि मस्जिद में के अंदर सीलिंग फैन ही ज्यादा होते हैं और दीवार होती नहीं होती है यह हमारा जो नीटल वायर है इसको लगा देते हम सौकेट में को भी सौकेट के अंदर रार को प्वच्छ तरीके से ए इन्मेटर वाला वायर इसको अब फ् in च्रृ कर और यहां से एक सॉकेट की सप्राईस द्रखेंगे और देऊंगे एक सीलिग फैंड की सप्लाई इन्वेटर स्यालू यह हम अने जो नीज़वाला जो बाला था उसको हमने नीचे सुच है दो हमारे लगविए एक सॉकेट का एक सीलिंग फैन का उसमें फेस के अंदर हमने लगा दिया है और दूसरा जो हमने नीटल वायर यह था जुड़ा हुआ इसको में फेस से कंशन इसका हटा दिया है हमारा इनिवेटर का कंशन हो गया इसमें complete हमारे बोड़ हो गया है है रहे कसदि हैं हमने complete कर दिया है और देशकते हैं यह बोर्डर हमारा लग गया है यह बोड़ यह लग गया है अब इसमें यह बूड करेक्शन करा है समें इनिवेटर के शप्लाई चालू नहीं करना इसमें पोरा बॉड रहेगा हमारा light से यह बोड पर एमसी बोड है यह हमारा इस पर हमें दो एमसीवी और एक एमसीवी चेंज ओवर लगाने हैं यह देख सकते हैं में जो हमारी सप्लाई है में पूरी मफजित की लाइन हमारी हमने एमसीवी में जोड दिये हमारा 40 एंपियर का एमसीवी चेंज ओवर है बीच में हमारे रहेगा यह ना लाइट ना जनरेटर नीचे होगा हमारा जनरेटर वह पर हमारी होगी लाइट चालू इसके बारे में हम अभी आपको दिखाते हैं कहां पर हम लाइन जोड़ेंगे यह नीचे से हमने लगा दिया जनरेटर को जनरेटर वाले बाहर को जोड़ दिया ओपर से यह हमारा लोड इस पर हमारे लाइन चालू रहेगी मकान की और यह उपर वाली जो आप देख सकते हैं यहां पर लगाएंगे हम जन लाइट वाले पॉइंट को इसमें होती है लोग ल सप्लाई के उसको हम mcv के अंदर लगा दिया है mcv से जो हमारे बाहरे रेट कलर निकले हैं में बाहर मजित की लाइन अब करेंगे तक हमारे लाइट चालू होगी और नीचे ओकर एँगे तभ हमारा चलेगा जनरेटर यह हमने दोने में बायर को जोड़ कर दिया है कम्प्लीट बायर को कुब इस हिसाफ से लगाना चाहिए तार हमारे बाहर ना निकले और बोर्ट सुच वगएरा में टेच ना हो इससे करेंट नहीं लगेगा कभी होता कोई बायर का एक एक बायर कॉपर वाला सुट अब लग हो जाए स्काप्स राधे है कर इसलिए खूब द्यान से कांवाकर क नहीं नहीं काम बहुत द्यान से देना चाहिए यह इसारा का में लाट का रिए मना वाय कॉट जाल कर कम्प्लीट कर दी आप हमारा लग चुका है और यह मारी दोनोंहां बासे , इसको पेँसक्स से उठाकर उस यह देखिए यह हमारी पती इसको ऑपर उठाएंगे अधाएंगे और नदर लिओडा यगे जो आम सी बोड nimmtर जो कि फ्ट बैठ जाएगी हमारी меч हो चेटवर झाब कर देते हैंि- इस तरीके सेड़ करना चाहिए जब लगाएं तब हमारा वायर उसमें फसे नहीं और यह हमारे सब हो गया complete अब लगाते हैं इस एमसी बोर्ड का रखन यह जनरेटर वाली लाइन है यह हमारी मेंल लाइन इसमें हम लाइन को चालू करके और टेस्टिंग करके दिखाएंगे यह चेंज ओपर को देख सकते हैं यह हमारी एमसी भी इसमें है न्यूटल यह धकन इसको हम करते हैं फिट इसमें चार पेश लगाकर कर दिया यह connection इसका complete हो गया इसके पेश बगर अकस दिये हैं हमने अब हम इसके करेंगे लाइन चालू उसमें उपर जाकर हम मेन गवर्मेंट लाइन चालू जोड़ दिये हैं अब उठाते हैं इमसी भी उठाकर लाइन हमारी चालू होगी देख सकते हैं यह बोर्ड में हमारा करंट आ गया है अब एक एक करके आपको बोर्ड दिखाते हैं दोस्तो वीडियो बनाने में आपको मैं पहले बता सूँ मेहनत काफी लगती है काफी टैम लगता है और एक एक पॉइंट को समझा गया है हमारी वीडियो आपको थोड़ी भी पशंद आई हो तो लाइक कमेंट हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यह हमारा लैटिन बात्रों के पासबोर्ड यहां पर यह देख सकते हैं पॉइंट सारे हमारे चालू हो गए कल्शी लैड भी चालू हो गई है और एक एक बोर्ड को हमने साब चेक करते हैं हमारी सप्लाई लैन में कोई फैल्ड वगरे नहीं है यह देखिए लेला हमारी प्रोपार चालू हो गई यह भी वोड और हम करेंगे एंसी वी कोबट करते हैं चैक लाएगी । यह देखिए हमने कर दिया बंद करते हैं तब हमारी चालू होगी यह देखिए एमसी ट्रिप गिरादने पर उसका फेस कनेक्शन खत्म हो जाता है कि इसलिए यह देख्यों चाले होगे कल शीड लग कर कम्प्लीट हो गई है हमारी और इसमें देखिए यह वह दूस्ता यहाँ चाने कर दिया है और यह देखिए मफज़िद माशाला काफी खूफसरत लग रही है और यह हमारा इन्यवेटर वेटरा यहाँ पर हमने कर्क्सन करके कमप्लीट कर दिया यह रेट किलर का बायर दिख रहे है यह हमारे इन्यवेटर के पेछे लगाया है इनिवेटर का फेस कनक्सन देने के लिए और यह सुच में लगा दिया यह हमारा बोर्ड लगा कर दिया हमने इसमें कम्पलेट दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे अजहरे इलक्टिशन यूट्यूब चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और अब कमेंट भी करें असलाम उलेकुम